गुड मॉर्णिंग स्टूट्स मैंने आपको व्वी डॉटेट की लास में जिसलिके अपने टोटल कितने पार्ट सो चुका है सेवन पार्ट सो चुका है आज अपना आइटल तो विजुल वैसी डॉटेट में सबसे फर्ष्ट अपन जानेंगे कि यह मैनु सिस्टम का कैसी यूज़ के जाता है विजुल वैसी जो डॉटेट रहता है इसमें कारे करने के लिए अनेक टूल्स और कमांड्स उपलब रहता है इनमें से कुछ डेफॉल्ट इस साटिंग की वज़े से क्या रहता है इसके इन पर पहली बार में आ जाता है या फिर स्टैंडर जो टूल बार रहता है और प्रोपर्टी विंडो लेकिन कुछ तभी सामने आते हैं जब इनका यूज़ किया जाता है क्योंकि समस्ते कमांड टूल्स मैनू सिस्टम में ही समाईत रहता है जो भी कमांड से वो कहां पर रहते हैं हमारे टूल्स मैनू में इसलिए सबसे पहले इसके मैनू को जो सिस्टम रहता है उसकी अंतरगत कमांडों के बारे में जानकारी प्रावत करेंगा सबसे फर्स्ट जिसी कि दिखिगा कि file menu की command कि visual basic.net जो है वो first हमारा menu होता है कौन सा menu होता है हमारा प्रत्था menu होता है इसमें दिएगा जो command रहता है कि उनको प्रयोग करना उनकी project को कैसे open कर सकते हैं तो देखिगा कि जिसी पुराने project रहते हैं उनको open करना हो या फरे print भी कर सकते हैं तो सबसे फर्स्ट जिसी कि इस file menu में new project command होता है इसके द्वारा आपको यदि नए project के निर्मान कर मतला file को खोल सकते हैं इसके क्लिक करके activate भी किया जा सकता है और आगे देखिए जो shortcut की जाती है उसके द्वारा भी आपको keyboard कंट्रोल में end को दबाकर एक command activate भी हो जाती है new command को activate करना है तो control end कर सकता है file menu के दूसरे command रहता है new website file menu के दूसरे command हमारे कर रहता है new website आप visual website.net जो रहता है तो website का निर्मान बड़ी सर अलतासिक कर सकते है विकोस कि इस command को activate कर नहीं किया जा सकता है क्यूंकि इसमें कोई भी shortcut की नहीं होती है जिसलिकि तीन डॉट की निशानों का अर्थ मतलब कि इसमें आपको इसकिन पर जैसी new website पर open करेंगे तो उसमें आपको क्या दिखाए देगा कि wizard शक्रियों ऐसे box screen पर आ जाएंगे पांच वाई के इन क्लिक करने के लिए नाम के अनुसा इससे website का निर्मान करना हो इसके अनावट template नामक भाग में प्रवक की गए Microsoft की website से आप इसको क्या कर सकते हैं बहां से बनाई template अपने computer में लाकर उसे website को यूजिसरी कर सकते है यदि आप website का निर्मान खुद करेंग तो उसमें क्या रहता है जिसे website खुद बनाना चाहते है तो उसमें विजुल वैसी में इंस्टॉल सबसे पहले अपने क्या करना पड़ेगा विजुल वैसी को इंस्टॉल करेंगे उसके बाद फर्स्ट वाग हमारा रहता है ASP.NET वेबसाइट पर क्लिक करेंगे कि इसमें जो रहता है वेबसाइट को खुद डिजाइन करना पड़ता है इसके स्क्रीन पर नीचे भाग जो रहता है उसको डिजाइन करेंगे कोड में बदलाव करने के लिए इसी के बायू दियेगा बटन को क्या करते है सोर्स का प्रेउप कर सकता है जुकि फायल मेनू के तीसरा कमांड रहता अपना उप्टम खोचा अभी तक अपने कितने कमांड पढ़े तो दो कमांड पढ़े ते हैं लाश्ट कमांड जो कि open project इस कमांड को प्रयूप करके आप पहले से बने project को खोल सकता है इस sense man में बने project या किसी भी पुरानी sense man को कमांड को तारा खोलेंगे और इसे कीबोर्ड के तारा activate करने के लिए कंट्रूर के साथ कीबडन को दबाएंगे आगे देखेंगे कि जैसे की visualvessic.net के file menu में जो हमारा fourth command रहता है उसमें बने websites को खोलने के लिए कमांड ने ओपन website होगा इस options पर बॉक्स हो रहता है वो उसमें इस्तिमाल करना websites को आपको open करना चाहते है अभिषक्ता है कि अनुसारों को परिवर्थित करना तो परिवर्थित करने कारी को दूसरे कमांड पर कर रहता है तूल्स के तारह उसमें कर सकते है फाइल में इनों का हमारा 5 वा कमांड अभी तक हम के देख चार कमंड पढ़ चुके है 5 वा कमांड हमारा open file इसके दारह कहा रहता है कि visual basic.net बने हुए किसी भी file को open करेंगे यहां पर कहा रहता है कि open project कमांड पर यही कारी करता है और इस कमांड के अभिषक्ता होती है कि यह यहां पर एक बात इसपर होती है कि समझने के लिए project कई प्रकार की file रहती है जैसे form बनानी पाई, code file ऐसे किसी भी file को कमांड के दारह खोल सकते है visual basic.net का file menu में कही menu भाग होता है इससे पहले और दूसरे में जो समझते कमांड होता है उनके बारे में चानकार जाए जैसे कि आपको तीसरे कमांड में आपको एड नामक कमांड दिया गा रहता जो कि mouse pointer को ली जाएंगे और scan पर क्या करते है उस menu में चित्री की तरह आ जाता इस menu की उप कमांड चार होता है उप कमांड हमारी चार कॉन कॉन से रहेंगे in इन्मी विजेवल वैस्ट में खुली जो प्रोजेक्ट साहता है उन्हें प्रोजेक्ट नई वेबसाइट पहले से बने जो वेबसाइट जोड्ते ज्शेसे कि new project कमांड पर klick करेंगे एन नया project select करने को options आएगा इसी तरह से उसे पहले से बने खुले प्रोजेक्ट में जोड सकता है File menu की तीसरे भाग में Add के साथ Close नमक कमांड होता है इसका प्रयोग खुले प्रोजेक्टों और File कमांडों के लिए बंद करने के लिए किया जाता है इसपर click करने के लिए प्रोजेक्ट और File को क्या करते हैं बंद करने के लिए Add पार्म करते हैं से प्रोजेक्ट के प्रोजेक्ट रहता उस command होता है इसका प्रयोग बाद में खुले याral Bei Project को बंद करने के लिए किया जाता है फिर आप की का करते हैं Command पर प्रोजेक्ट करेंगे, कमांड पर क्लिक करेंगे, फिर बंद करने से कह रहता है, अपने जैसी आप उसे बंद करेंगे, तो आपकी स्किन पर एक मैसेज आ जाता है, जिसमें लिखा रहता है, इस प्रोजेक्ट को बंद करने से पहले सेव करेंगे, या तो आपको जिसे सेव क करना है तो Yes कर देंगे नहीं करना है तो No बटन पर क्लिक करदेगा यदि आप इस बटन पर क्लिक करते हैं प्रो富ट सेंव हैं इसे तरीकशे से No बटन करने प्रोत्वर से क्लिक काने ऐदा ne बन्षख करना है, शुक्त कि जयत एक वीव, रिखुल कि कमांड को कीबड में प्रयोग कर सकते हैं, वो कंट्रोल की के साथ ऐसे तबाएगा, जो कि यह सेब हो जाएगा, आप जिस प्रोजेक्ट में एक आरे का रहे हैं उसे एक वार सेफ कर चुके हैं, लेकिन किसी माल लिजेए कि वो नए नाम से सेफ करने के ज़र्णा थे हैं, कि आप यूजरी तो कि दूसरे सेवेस का प्रयोंग करना होगा तो खुली हुँझा, फाइल रहेंगे उनके प्रोजेक्ट को एक सेफ करने के लिए और सेफॉर्ण नामक कमांड पर यूज करेंगे, कीबोर से भी